सो, कल है हमारी वीकली एक्सपायरी। कल आप लोगों के मैंने अच्छे खासे फीडबैक्स, थाउजेंड प्लस फीडबैक्स है, वो मैंने सब रीड किए स्टेप बाय स्टेप। अब इतने सारे सजेशंस हैं, उनमें से कुछ अजीब व गरीब थे, कुछ बहुत अच्छी सजेशंस थे, तो उनको अप्लाई करने में थोड़ा बहुत टाइम लगेगा। सबसे पहले जो सजेशंस था आपका वो था टेलीग्राम के ऊपर मैं ज़्यादा एक्टिव हो जाऊँ, वो मैंने आज से स्टार्ट किया हुआ है। टेलीग्राम चैनल पर नहीं हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, फोटो फ्लैश हो रहा होगा, उस पर आप लोग स्कैन करके ज्वाइन कर सकते हो। और do do let me know in comment section कि वो आपके लिए हेल्पफुल रहा कि नहीं रहा। मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव था आज टेलीग्राम पे, स्टेप बाय स्टेप मैं गाइड कर रहा था आपको। दूसरा एनालिसिस जो है मेरा थोड़ा करने का तरीका डिफरेंट है, मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको समझाता हूँ, पर आज का जो एनालिसिस है ट्रेडर्स, वो मैंने ऐसा आप लोगों के लिए बनाया है कि इतना सिंपलेस्ट वे में, इतने ईजी वे में आज तक आपने यूट्यूब हिस्ट्री में इतना ईजी एनालिसिस नहीं देखा होगा। कल है वीकली एक्सपायरी, पैसे कमाने वाला दिन हो सकता है कल का। कैसे कमा सकते हैं, let's discuss on our screen.
Okay, video start करने से पहले आपको ये याद होगा कि कल हमने डिस्कस किया था bank nifty को हमको तैंतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर बाइंग करना है, उससे पहले फोकस नहीं करना है, और निफ्टी को जो है अठारह हज़ार एक सौ अस्सी के नीचे सेल करना है, उसके पहले कुछ नहीं करना है। तो ना ही निफ्टी का लेवल ट्रिगर हुआ, ना ही bank nifty का लेवल ट्रिगर हुआ, तो मतलब कहीं ना कहीं आज स्ट्रगल बहुत था मार्केट में से पैसा कमाने के लिए। तो इसलिए मैंने यहाँ पर कुछ खास आज पैसा नहीं कमाया, जस्ट ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास मैंने आज के दिन पे स्ट्रगल करते हुए पैसा कमाया, क्योंकि डायरेक्शनलेस मार्केट था, one side momentum one side down side momentum यहाँ पर दिख रहा था। अब बात करते हैं सिंपल वे में हमको कल का तैयारी कैसे करना है। तो देखिए मैं यहाँ पर आपको ना एक सिंपल वे में, देखिए ये क्या हो रहा है यहाँ पर, ये टॉप बना, फिर ये दूसरा टॉप बना, और अब यहाँ पर आके मार्केट खड़ा है। ठीक है, ये क्या है, ये है हमारा टॉप, फिर ये टॉप, और अब कहीं ना कहीं यहाँ से मार्केट गिरा रिजेक्शन, ये मार्केट गिरा रिजेक्शन, अब ये तीसरी बार मार्केट यहाँ पर आके रिजेक्शन दिखा रहा है। साथ में यहाँ पर हम क्या करेंगे, नीचे वाली जो ट्रेंड लाइन है वो भी ड्रॉ कर देंगे। ये देखो, ये सपोर्ट, ये सपोर्ट और ये सपोर्ट। ठीक है, मार्केट ने यहाँ पर क्या किया, जब जब मार्केट इस लेवल्स पे आया तो मार्केट ने सपोर्ट लिया, इस लेवल्स पे आया तो मार्केट ने सपोर्ट लिया। तो अब कहीं ना कहीं मार्केट एक ट्रायंगल पैटर्न के अंदर आके खड़ा है। मतलब ये क्या है, ट्रायंगल पैटर्न को क्या बोलते हैं, मतलब ये कहीं ना कहीं रेंज के अंदर आके खड़ा है मार्केट। कल अगर मार्केट फ्लैट खुलता है, हल्का फुल्का गैप अप खुलता है, हल्का फुल्का गैप डाउन खुलता है, तो आपको कुछ नहीं करना है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो यही है, कुछ लोगों के सवाल है कि आपके जो लेवल्स होते हो बहुत ज़्यादा दूर होते हैं, तो मैं आपको समझाता हूँ उसके पीछे का लॉजिक क्या है, क्यों मैं इतने दूर दूर के लेवल्स देता हूँ, ताकि वो ट्रिगर होने के बाद एक आप अच्छा पैसा कमा सको। सिंपल सा पॉइंट है। देखिए ट्रेडर्स, let's say कल यहाँ फ्लैट ओपनिंग हुई, यहाँ पर मार्केट ने ब्रेकआउट दे दिया। ठीक है, अब ये जो ब्रेकआउट है और ये जो ट्रेंड लाइन है, ये क्या सिर्फ आप देख रहे हो या सिर्फ मैं देख रहा हूं? नहीं, जो यहाँ पर इस लेवल्स पे स्ट्रगल करते हुए लास्ट के दस से पंद्रह मिनट एक ही लेवल्स के आसपास खड़ा कर सकता है मार्केट, तो वो देख रहा है कि आपको ये दिख रहा है ये पॉइंट, तो कल अगर ब्रेकआउट होगा तो इसके नब्बे परसेंट चांस है वो फेल हो सकते हैं। नब्बे परसेंट आपको यहाँ पर बाय करवाया जाएगा और फिर मार्केट नीचे की तरफ आएगा और आप ट्रैप हो जाओगे। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन बहुत सिंपल है। इसको अगर ब्रेकआउट देता है बहुत अच्छी बात है, मार्केट को थोड़ा ऊपर जाने दो। अगर इसके लिए पिछला वाला मतलब इस लेवल से इस लेवल को क्रॉस करता है, जो कि लेवल आता है forty three thousand five hundred, अगर इसको क्रॉस होता है तो आप यहाँ पर बाइंग कर सकते हो। इस लेवल्स पे क्या किया मार्केट ने, लेट से फ्लैट खुला, थोड़ा बहुत गैप अप खुला, इस लेवल्स पे मार्केट ने क्रॉस किया, यहाँ पर ऐसा कैंडल क्लोज कर दिया, तो ये लेवल निकलता है forty three thousand five hundred. और इसमें आपको वन आवर वेट करने की जरूरत नहीं है। तीन मिनट या पाँच मिनट वाला कैंडल अगर क्लोज होता है तो आप यहाँ पर बाय कर सकते हो। सेवेंटी पॉइंट्स के आसपास का आपका स्टॉप लॉस होगा। टारगेट आप प्लान करोगे forty three thousand eight fifty. ये मैं आपको साढ़े तीन सौ पॉइंट का टारगेट बता रहा हूँ जो कि अचीवेबल है। यहाँ रिजेक्शन, यहाँ रिजेक्शन, यहाँ पर मार्केट आया और इस पुराने हाई को ब्रेक किया तो हाई प्रोबेबिलिटी है मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। अब बात करते हैं let's say market यहाँ पर फ्लैट ओपनिंग होता है तो आपको क्या इस लेवल पर नीचे जाता है मार्केट, तो क्या आपको सेल करना है? नहीं करना है। अगेन यहाँ पर भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको समझना है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस लेवल्स पे रिजेक्शन है, ये रिजेक्शन है, ये ट्रेंड लाइन बनी है, हर कोई बना रहा है, तो जो उसने बनाई है मतलब मार्केट मेकर्स, बड़े ट्रेडर्स, उनको ये दिख रहा है। अगर वो यहाँ पर एक कल रेड कैंडल बनती है और यहाँ पर सेल करते हो तो आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग, और आप यहाँ से ये एक्सपेक्ट करो कि मार्केट नीचे आएगा, हो सकता है ये सपोर्ट लेवल ब्रेक कर दे और आप पैसा ही पैसा कमाओ, जैकपॉट एक्सपायरी बन जाए, वो थिंकिंग गलत है। आपको यहाँ पर अगर कल के दिन पे रेड कैंडल दिखती है और आप सेल करते हो तो आपको पहले ट्रैप करते हुए निकाला जाएगा, यहाँ पर ऐसा ब्रेकआउट दिखाने की प्रोबेबिलिटी है, उसके बाद जाके मार्केट नीचे की तरफ आ सकता है। तो ये सिंपल बेसिक चीजें हैं जो आपको फोकस करना है, and that is the major reason जो मैं आपको बोलता हूं कि मार्केट को प्रूव करने दो। मार्केट ने यहां पर एक रेड कैंडल बनाया, आपने कुछ नहीं किया, मार्केट ने एक और रेड कैंडल बनाया, एक और रेड कैंडल बनाया। अब आपके पास पॉइंट क्लियर है कि ये रिजेक्शन था, ये रिजेक्शन था, ये रिजेक्शन था, कहीं ना कहीं सेलर्स ज्यादा इंपैक्टफुल है। अब यहां पर सपोर्ट ब्रेक होने के बाद, मतलब ये सपोर्ट, ये सपोर्ट और ये सपोर्ट ब्रेक होने के बाद जो कि लेवल निकलता है इसका फोर्टी थ्री थाउजेंड, अब आप यहां पर आराम से छोटे स्टॉप लॉस मतलब सेवेंटी पॉइंट स्टॉप लॉस से आप यहां पर प्लान कर सकते हो। टारगेट आपका होगा, पहला टारगेट बैठता है forty two thousand eight hundred जो कि वन रेशो थ्री बैठता है आपके स्टॉप लॉस के हिसाब से। नेक्स्ट टारगेट आपका बैठता है forty two thousand six fifty.
सिंपल। क्यों मैं दूर के लेवल्स बोलता हूँ, क्या लॉजिक है इसका पीछे, क्लियर हुआ है तो कमेंट में ज़रूर लिख के बताइएगा, ताकि मुझे ऐसे ही कंटिन्यू करना है वीडियो जो मैं डिटेल में आपको यहाँ पर सिंपल वे में समझा रहा हूँ। कोई फिबोनाची वगैरह मैं यहाँ पर यूज़ नहीं कर रहा हूँ ताकि आपको कॉम्प्लिकेशंस ना हो। अब बात करते हैं कि निफ्टी में क्या करना है। तो देखिए निफ्टी में भी बहुत सिंपल वे में हम क्या करेंगे, देखो समझने की कोशिश करते हैं। ये मार्केट ने यहाँ पर एक रिजेक्शन लेवल बनाया हुआ है, ठीक है। मार्केट ने यहाँ पर क्या किया है, मार्केट ने यहाँ पर एक रिजेक्शन लेवल बनाया हुआ है। कल मार्केट फ्लैट खुलता है या गैप अप खुलता है, ठीक है, कल मार्केट फ्लैट खुलता है निफ्टी या गैप अप खुलता है, अठारह हज़ार तीन सौ पचास, ये लेवल को ध्यान रखना, अठारह हज़ार तीन सौ पचास, इसके ऊपर अगर क्लोजिंग देता है तीन मिनट या पांच मिनट वाला कैंडल, तो आप यहां पर बाइंग कर सकते हो। सर हम टॉप के ऊपर है, क्या हम यहाँ पर सेलिंग नहीं कर सकते, थोड़ा बहुत रिजेक्शन दिख रहा है, नहीं कर सकते। अगेन यहाँ पर पॉइंट वही रुकती है कि लेट से यहाँ पर लोगों ने सेल किया होगा या यहाँ सेल किया होगा तो नेक्स्ट डे गैप अप खुला, ये कैंडल बनने के बाद लोगों ने आज सेल किया तो फिर अगेन अपसाइड मोमेंटम दिख रहा है। तो पुरानी गलतियों से हमको सीखना है। अगर ये टॉप पे खड़ा है और आपको एक रेड कैंडल दिख रहा है और आप सेल कर रहे हो, वहां से मार्केट गिर जाए तो दुबई में विला बन जाए आपका, तो इतना ईजी तो है नहीं, बराबर। इतना इजी मार्केट तो कभी चला नहीं आज तक और ना ही कभी चलने वाला है, क्योंकि मार्केट के नेचर में जब तक आपको हरा के थका के मार्केट नहीं जाएगा तब तक मार्केट इतना इजीली नीचे नहीं गिरेगा। अब वो कैसे थका के नीचे आएगा, कब आपको शॉर्ट करना है, वो मैं आपको समझाता हूँ। देखिए इसमें क्या करेंगे, एक सिंपल सी ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे। कैसे, ये देखो, ये सपोर्ट है, ये सपोर्ट है और ये सपोर्ट। मार्केट ने यहाँ पर क्या किया, इस लेवल्स पे सपोर्ट, ये बाइंग दिख रहा है आपको कैसा बाइंग हुआ मार्केट यहाँ से ऊपर, मतलब कहीं ना कहीं बायर्स वाली ट्रेंड लाइन है। उसके बाद दोबारा जब मार्केट इस लेवल्स पे आया तो अगेन यहाँ पर बाइंग हुई है, नेक्स्ट डे पे न्यूज आया, कहीं ना कहीं ये सपोर्ट लेवल हुआ। जब दोबारा इस लेवल्स के आसपास मार्केट आएगा तो हाई प्रोबेबिलिटी मार्केट बाउंस करेगा। अगर वो नहीं करता है, यहां से रिजेक्ट करते हुए नीचे की तरफ आया, अठारह हज़ार एक सौ अस्सी लेवल्स को ब्रेक कर देता है, तीन मिनट या पांच मिनट वाली कैंडल को क्लोज दे देता है इसके नीचे, तो तीस पॉइंट्स का स्टॉप लॉस, मतलब यहां पर आपका स्टॉप लॉस होगा तीस पॉइंट्स का। टारगेट आप प्लान कर सकते हो, फर्स्ट टारगेट होगा आपका अठारह हज़ार अस्सी, मतलब ये भी हो गया आपका almost one ratio two point five के आसपास। नेक्स्ट टारगेट आप प्लान कर सकते हो अठारह हज़ार का। तो ये भी पॉइंट क्लियर हो गया कि कब शॉर्ट करना है। इस लेवल्स पे शॉर्ट करना मतलब मार्केट जो है खुद को प्रूव कर रहा है, गारंटी दे रहा है कि हाँ बॉस ऊपर मैं लोगों को फंसा के आया हूं। यहाँ पर जो let's say आप बोल सकते हो एक्साइटेड ट्रेडर्स हैं, उन्होंने वहां पर बाइंग किया हुआ है। अब वो लोग प्रे कर रहे हैं कि इस सपोर्ट से बाउंस आ जाए, या तो दूसरी कंडीशन आती है कि ये सपोर्ट है, ये सपोर्ट है, यहां पर अगर थोड़ा बहुत बाइंग दिखता है तो लोग बाइंग करेंगे।
ये नहीं सोचेंगे कि बॉस इतना नीचे आया है, पूरा का पूरा ऐसा एंगल बन रहा है। हाई प्रोबेबिलिटी जब भी ऐसा एंगल बनता है तो उसका ब्रेकडाउन होता है। अब वो भी कैसे हो सकता है, मैं आपको सिंपल सी थोड़ी सी वीडियो बड़ी बना देता हूँ पर समझा देता हूँ आपको मैं। Let's say market ने कल फ्लैट ओपनिंग दी या थोड़ा गैप डाउन ओपनिंग दिया, यहाँ पर आते ही एक ऐसा ग्रीन कैंडल बना। वो क्यों बनेगा? वो इसलिए बन सकता है क्योंकि अगर मार्केट को नीचे जाना है, गिरना है, तो सिर्फ नीचे गिरते जाएगा तो खरीदेगा कौन? तो that is the reason कि मार्केट यहाँ पर क्या करेगा, कोई डबल बॉटम पैटर्न, एंगल कुछ तो भी दिखाते रहेगा यहाँ पर, ताकि यहाँ पर मार्केट को फ्रेश बायर्स मिले और फ्रेश बायर मिलेंगे तो उनको मार्केट मेकर्स बेचेंगे और उसके बाद फिर मार्केट आपको नीचे जाने की प्रोबेबिलिटी दिखा सकता है। तो हम लोग यहाँ पर गैम्बल नहीं करेंगे। यहाँ पर अठारह हज़ार एक सौ अस्सी ब्रेक होगा तो हम यहाँ पर शॉर्ट प्लान कर सकते हैं, तो वो that will be thousand times better instead of shorting at this level. Last में एक ही पॉइंट कहना चाहूंगा कि अगर आप ये सोचते हो कि मैं फ्लैट ओपनिंग होने के बाद ऐसी कमाल की ट्रेड आपको बताऊं या कोई आपको बताए या आप ट्रेड कर लोगे, तो ये मार्केट है। जैसे कि आप let's say let's say आप मैच खेलते हो तो मैच में क्या होता है कि अगर आप प्लानिंग, जैसे हमारे धोनी है, प्लानिंग के साथ आते हैं, प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है होती है विन होने की। अगर यही आप रैंडमली सिर्फ आपको मैच खेलना है, गैम्बल करना है, तो प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है। लॉस ज़्यादातर होता है क्योंकि लॉस में आप बड़ी क्वांटिटी के साथ बड़े लेवल्स पर रुकते हो, तो हाई प्रोबेबिलिटी होता है कि आप लॉसेस वगैरह ज़्यादा करते हो। प्रॉफिट में आपको पाँच दस पंद्रह हज़ार प्रॉफिट दिखता है, उसमें आप निकल जाते हो। तो that is the issue कि आप इसलिए पैसा नहीं कमा पाते हो। लेवल्स का वेट करोगे तो हाई प्रोबेबिलिटी पैसा बनने का चांस मार्केट में होता है। वीडियो का डिफरेंट वे में समझाना और एक्सप्लेन करना अगर अच्छा लगा तो कमेंट ज़रूर करके मुझे बताइए, तो मैं ऐसे ही कंटिन्यू करते रहूं और आप लोगों को जितना हो सके मेरे तरफ से मैं हेल्प करते रहूं ताकि आप अपने ट्रेडिंग करियर में ग्रो हो सको। Thanks for watching, will see you in the next video.